नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। I hope आप सभी अच्छे होंगे। हमेशा की तरह वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो एंड तक जरूर देखिए। पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी सबसे यूजफुल जो टिप है वो है दिए के लिए। अक्सर आपने देखा होगा दो टाइप के दिए मिलते हैं, जो कि अंदर एक नली होती वो दिया होता है, कुछ कुछ दिए ऐसे होते हैं जिसमें कि नली नहीं होती, जैसे कि मिट्टी का दिया भी ले सकते हो या फिर पीतल के दिए में भी अंदर नली नहीं होती। अब देखिए जिस दिए में नली जैसा नहीं होता है ना, वहां पे अगर हम बाती लगाते हैं तो वो आती है बिल्कुल उसके किनारे पे। तो किनारे पे जब भी बाती लगाएंगे तो उसमें जो ऑयल है ना वो धीरे धीरे करके पूरे नीचे दिए के आ जाता है और जहां भी ये दिया हम लगाते हैं ना वहां पे पूरा ऑयली चिपचिपा सापन हो जाता है। तो आप सोच रहे होंगे कि अगर हमारे पास नली वाला दिया नहीं है तो फिर हम दिया कैसे लगाएं जिससे कि वो एरिया बिल्कुल भी ऑयली ना हो। तो इसके लिए हमारी एक सेफ्टी पिन ही काफ़ी है, आपको नया दिया लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए हमारी सेफ्टी पिन को इस तरीके से हमें थोड़ा सा सीधा करना है और देखिए जैसे ही सीधा करेंगे तो इसमें एक छोटा सा जो राउंड होता है ना वो बीच में आ जाएगा। अब देखिए इसमें हम बाती डालेंगे और जिसके पास बीच वाली नली वाला दिया नहीं है तो आप सेफ्टी पिन यूज़ कर सकते हो, जिससे कि एरिया बिल्कुल भी ऑयली नहीं होगा और बाती बिल्कुल सेंटर में रहेगी। तो ये ट्रिक आप मिट्टी वाले दिए के लिए भी यूज़ कर सकते हो या फिर जो भी आपके पास दिया है उस तरीके से डेली आप भगवान जी के सामने जो दिया लगाते हो इस तरीके से लगा लीजिए, क्योंकि जहां भी दिया लगाते हैं ना पूरा वो ऑयली एरिया हो जाता है। पर सेफ्टी पिन की मदद से अब से आपको ये दिक्कत कभी भी नहीं होगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आया हो तो शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है खाली दही के पैकेट के लिए। तो देखिए दही का पैकेट जैसे हम थोड़ा बहुत बचता है या फिर उसे निकाल ही लेते हैं ज़्यादातर, पर क्या होता है फिर भी अंदर की तरफ थोड़ा बहुत इसमें बच जाता है, जैसे कि छाछ का पैकेट हो या फिर दही का। तो उसमें क्या आपको करना है, थोड़ा सा पानी डालना है। कोई भी आप नॉर्मल पानी डाल दीजिए और इसे इस तरीके से अच्छे से थोड़ा सा शेक कीजिए, जिससे कि थोड़ा बहुत भी कहीं पे अगर दही है या फिर छाछ है तो वो निकल जाए। या फिर कहीं आप मार्केट से दही या छाछ नहीं लेके आते हो, घर पे बनाते हो, तो बची हुई जो दही होती है, छाछ होती है, बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाती है, तो खाने का भी मन नहीं करता है। तो उसको आपको क्या करना है, बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके ये जो सॉल्यूशन है, लिक्विड है, ये हमें हमारे घर के पौधों में डालना है। चाहो तो आप पौधों के ऊपर भी स्प्रे कर सकते हो, जिससे कि कीड़े मकोड़े या फिर जैसे छोटी छोटी चींटियाँ हो जाती ना वो भी खत्म हो जाती है और हमारे जो प्लांट है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं। या फिर जैसे उसके मिट्टी में डालिए, जड़ में डालिए, जिससे कि ये जो पौधे हैं ना, जिससे ये पौधे बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं और जो फ्लावर वाले पौधे होते हैं ना बहुत अच्छे से उनकी फ्लावरिंग होती है। साथ ही में देखिए अगर आपके पास कड़ी पत्ता का पौधा है तो उसमें तो आपको ये ज़रूर डालना चाहिए, इसकी जो ग्रोथ है ना बहुत तेज़ी से होती है और साथ ही में ये प्लांट हेल्दी रहता है। इसके पत्तों पर सफ़ेद सफ़ेद निशान बिल्कुल नहीं आएंगे। ज़रूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है इस तरीके के बलून के लिए। देखिए जो बलून होते हैं ना, हम आजकल हर एनिवर्सरी बर्थडे पे हमारे घर में आते हैं, पर इतने बड़े होते हैं कि इसे अगर हम यूज़ होने के बाद कहीं रखना चाहेंगे तो बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेंगे। पर इसे हम खोल के पहले जैसा बिल्कुल इसकी हवा निकाल के रख सकते हैं और दोबारा यूज़ भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि इसकी हवा निकल जाएगी तो दोबारा यूज़ नहीं होगा।
पर इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए ये जो बलून होते हैं ना, इसको फुलाने के लिए एक छोटी सी नली आती है, तो वो नली अगर आपके पास नहीं है तो आप चाहो तो स्ट्रॉ भी ले सकते हो। जैसे हम इसका यूज़ करेंगे, बर्थडे एनिवर्सरी हो जाएगी, उसके बाद आपको क्या करना है, स्ट्रॉ लेना है और ये जो नली है ना, इस तरीके से छोटा सा स्पेस है यहाँ पे जहाँ से हमने इसको फुलाया था उसी पे इसे डाल देना है, स्ट्रॉ को या फिर नली को। और देखिए इस तरीके से ये इसी में रहने देना है और पूरी हवा निकाल लेनी। इससे क्या होगा, ये दोबारा आप फुला पाओगे अच्छे से, ये काम भी करेगा और इसे कहीं भी आप रखोगे ज़्यादा जगह भी नहीं लेगा और रीयूज़ हो जाएगा। साथ ही में आपको बार बार खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब पैसों की भी बचत और घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा। ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि मेरा वीडियो कहां कहां पहुंचा मुझे पता चल सके। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है, इस तरीके के I card के लिए। बच्चों के साथ कोई भी चीज़ दे दो वो तुरंत ही कुछ ना कुछ उसमें गड़बड़ कर देते हैं। जैसे कि देखिए मेरे बेटे ने ये I card जो है ना तोड़ दिया था और पता नहीं उसने या फिर किसी ने उसको इस तरीके से गांठ लगा के दी। तो ये गांठ क्या होती है ना, देखिए गर्दन पे ये चुभेगी, साथ ही में आप देखना दिखने में भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, ज़्यादातर चुभने का भी डर है बच्चों को। तो इसके लिए आपको क्या करना है, दूसरा I card लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमें दिया या फिर गैस के ऊपर इसे इस तरीके से गर्म करना है। ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो बस आप एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख दीजिए, थोड़ा सा ध्यान से कीजिए, गर्म होता है तो जैसे ये ठंडा हो जाएगा बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है, बिल्कुल भी निकलेगा नहीं और खासकर ये चुभेगा नहीं। ज़रूर ट्राई कीजिए। ऐसी कुछ चीज़ें होती है जिसे हम घर पे ही ठीक कर सकते हैं, पर ज़्यादातर हम इस बारे में सोचते नहीं और नहीं ले आते, पर कीजिए तो आप बहुत ही ज़्यादा पैसों की बचत कर पाओगे और आपको बहुत अच्छा भी फील होगा। चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। मोमबत्ती देखिए आजकल कम ही वैसे यूज़ होती है लाइट जाने के बाद या फिर जैसे कैंडल लाइट डिनर में, तो आप देखना जैसे मोमबत्ती लगाते तुरंत ही ख़त्म हो जाती, पिघल जाती है। तो आपको क्या करना है, मोमबत्ती को हमेशा फ्रीज में स्टोर करके रखना है, या फिर जैसे अगर आप स्टोर नहीं करना चाहते तो आधे घंटे पहले जलाने से आप रख दीजिए, जिससे कि क्या होगा आधे घंटे में ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाती है। और ये जो ठंडी मोमबत्ती होती है ना, अगर आप जलाओगे बहुत देर तक जलेगी और ख़त्म नहीं होगी। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है मैगी के लिए। अक्सर आपने देखा होगा मैगी जब बच्चे खाते ना तो वो चम्मच पे ऐसे लेना चाहते मैगी को, पर आता ही नहीं। जैसे टीवी में ऐड दिखाते या फिर कोई दूसरों को देखते तो वो वो करना चाहते, पर मैगी क्या होती ना उनके चम्मच पे आती नहीं, वो बार बार गिरती है। पर यहाँ पे आप एक छोटी सी गलती करते हो, मैगी को हमें ऐसे आड़ा टेढ़ा बिल्कुल नहीं तोड़ना है। इस तरीके से देखिए बिल्कुल सीधे में तोड़ दीजिए, और लंबाई में अगर ज़्यादा लग रहा है तो ये वाला हिस्सा आप तोड़ सकते हो, पर ऐसे आड़ा टेढ़ा कट करोगे तो मैगी है ना बिल्कुल भी पकने के बाद स्पून के ऊपर नहीं आती। तो इसकी ट्रिक में देखिए कैसे आपको यहाँ पे मैगी को मैंने इसी तरीके से पका लिया है। अब बच्चे ना ये करना चाहते पर स्पून पे आ ही नहीं पाता, उनसे होता ही नहीं है, तो बार बार वो हमसे कहते हैं या फिर चिढ़ जाते हैं। तो इसके लिए आपको ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करनी है। आगे से कभी भी अगर मैगी बनाते हो बच्चे भी बहुत ही मज़े से खाएंगे और आपको उनको खिलाना नहीं पड़ेगा। और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसी यूज़फुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है पौधों के मिट्टी के लिए। अक्सर हमारे घर में कुछ ना कुछ पौधे होते हैं या फिर मिट्टी भी होती है। आस पड़ोस में भी मिट्टी आपको आसानी से मिल जाएगी। मिट्टी एक ऐसी चीज़ है जो कि हर जगह आपको आसानी से मिल जाएगी, इसलिए मैं मिट्टी का यूज़ कर रही हूँ। चाहो तो आप यहाँ पे रेती का भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ी सी मिट्टी थोड़ी सी रेत डाल के भी काम चल जाएगा। पर ये देखिए मेरे पास गमले में मिट्टी रखी हुई थी, इसमें पौधा लगाना है, पर फिलहाल कुछ नहीं लगाया था तो ये मिट्टी में यूज़ कर रही हूँ। ध्यान रखें यहाँ पे आपको गीली मिट्टी यूज़ नहीं करनी है, सूखी वाली मिट्टी यूज़ करनी है। तो इसे हम डालेंगे मिक्सी जार में। आप सोच रहे होंगे मिक्सी जार में मिट्टी का क्या ही यूज़ होगा, बहुत ही ज़्यादा आपका यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है। एक बहुत बड़ी मुश्किल आपकी दूर हो जाएगी, पैसों की तो बचत होगी होगी, साथ ही में आपके रुके हुए काम भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मिक्सी जार में मैंने थोड़ी सी मिट्टी डाली है। यहाँ पे आपको एक बात का खास ध्यान रखना है, मिट्टी के अंदर बड़े बड़े पत्थर नहीं होने चाहिए। हल्के फुल्के पत्थर हो जाए तो चल जाएगा, पर बिल्कुल भी बड़े पत्थर ना लीजिए जिससे कि आपका मिक्सी का जार खराब हो सकता है। इस बात का ध्यान रखिए। अक्सर आपने देखा होगा मिक्सी जार का हम डेली बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, कुछ दिनों में इसकी जो ब्लेड है ना उसकी धार कम हो जाती है। अब इसमें कुछ भी हम पीसने जाते हैं ना तो वो क्या हो जाता है, बारीक नहीं होता, टाइम लेता है, या फिर जैसे बहुत ही ज़्यादा वो मोटा मोटा रहता है जो कि हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसमें टाइम भी चला जाए तो ऐसे करते करते बाकी काम भी हमारे रुक जाएंगे। तो इसे ठीक करने के लिए हम ब्लेड चेंज करवाते बाहर जाके, जिससे कि पैसे भी जाते हैं, मिक्सी जार भी दो दिन बाहर ही रहता है, कोई टाइम पे देता है नहीं देता है। पर इसके लिए आपको क्या करना है, मिक्सी जार में मिट्टी भरनी है और इसे एक से दो बार बस मिक्सी में घुमाना है। तो आप देखोगे मिक्सी जार जो है ना उसकी ब्लेड बहुत ही अच्छे से तेज हो जाती है। बिल्कुल भी यहाँ पे आपको जो ब्लेड है ना उसे चेंज करने की जरूरत नहीं या फिर बाहर देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए कितने अच्छे से जो मिट्टी है ना वो भी थोड़ी बहुत बारीक हो चुकी है। बस यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें बड़े बड़े पत्थर ना आए, तो इससे आपका जो ब्लेड है ना बहुत ही अच्छे से तेज हो जाएगा, अच्छे से काम भी करेगा। आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.